और बच्चों कैसे हैं आप लोग, तो हम लोगों ने Electrostatic के कितने lecture कर लिए हैं, दो, तो ये वाला हमारा कौन से lecture होगा, थर्ड, तो आज हम लोग पूरा discuss करेंगे तुमारे numerical, which is based on your Coulomb's law, ठीक है, Coulomb's law को आज पूरा कोशिश करेंगे, पूरा खतम हो जाए, ठीक है, जित this is your lecture number 3, तो हम लोग क्या करेंगे, Coulomb's law पर questions करने हैं, ठीक है, चलिए, झौराओं, चौराओं, झाला झाले कुमारा झाला हमारा करेंगे, तुमारा कश हईके स09, पाले कुमारा करेंगे पूरास. झाल झाल चलिए तो करें इन कुश्चन को आईए देखे समझते हैं तो पहला कुश्चन है बहुत इजी है कुलंब्स लो बहुत असान होता है साधा डिफिकल्ट नहीं है उसको हम लोग अराम से सॉल्ट करते हैं आईए देखे क्या कह रहा है कह रहा है इन दे फॉलविंग कॉन्फिगरेशन ओफ चार्ज इस फोर्स ऑन चार्ज Q2 बाई Q1 Q2 बाई Q1 तो इसका मदलब दो चार्जीज हैं हमारे पास तो पहले हम यहां लिख लेते हैं तो यह दो चार्जीज हो गए हमारे पास माल देखे हम लोग यह Q1 है और यह Q2 है और यह हो गया Q1 ने Q2 पे लगा है तो कैसे लिखेंगे F2,1 अब हमको अगर f21 लिखना है and then how we can write तो 1 upon 4 pi epsilon 0 into q1 into q2 by r square इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए magnitude तो नहीं होगा ठीक लेकिन अब problem क्या उसने vector format दे रहा है तो देखो ज़रा समझना अगर मैं इधर से इधर एक vector लिखूँ हूँ तो क्या लिखूँँगा तो मैं लिखूँँगा r21 vector क्या लिखूँँगा वोलो r21 vector लिखूँँगा नहीं r21 नहीं क्या लिखेंगे हम लो r12 vector ये vector आगे है मेरे पास इधर की तरफ और अगर हम इधर की तरफ बात करेंगे तो क्या लिखेंगे r1 r21 vector तो मैं कह सकता हूँ लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ, मैं R12 cap, अब अगर हम देखें, तो R12 cap तो किसी में भी नहीं है, सब में क्या आ रहा है, R21, तो हम यह कह सकते हैं, कि R12 cap जो है, वो बराबर है, minus of R21 के, सही है न, भई यह अगर minus मैं, इधर अगर मैं इसको minus कर दूँ, तो यह पलट पाई epsilon 0, Q1 into Q2 by R2 into R21 cap, तो which one is the right answer, देखें, यहाँ पर यह है, और यहाँ पर यह है, चेंज कहा है दोनों में, हाँ, दोनों में चेंज कहा है, यहाँ पर R2, और यहाँ पर R3, तो which one is correct, B is your right answer, अब देखो, यह क्यूब यहाँ पर कब सही हो जाता, समझना दरा, यहीं मैं बता दे रहाँ तुमें, अगर मैं इसको क्यूब की फॉर्मेट में लिखता, तो यह इस वक्त सही हो जाता, 1 upon 4 pi epsilon 0, Q1 into Q2 by R2 into minus R21 vector by R, तो यह क्यूब आ जाता, तो अब यह सही होता, ठीक है, तो this is your right answer, बनाईए इसको जल्दी से, चलिया, हो गया, अब देखें, अ हम करते हैं इसमें, question number 2, तो मैं इसको रब कर लेता हूँ, ठीक है, चलिया, space create करना पोड़ेगा, ओके, रखें, अब आते हैं इस वाले question पर, देखें, क्या कह रहा है, question, समझते है, आईए, तो देखें, क्या कह रहा है, the ratio of the force between two small spheres with constant charge in air, in medium, of dialectic constant is इतना, ठीक है, तो दे देखो, इसमें हमें करना क्या होगा, यह समझते हैं, तो हमसे क्या कह रहा है, तो हमसे कह रहा है, कि वो किस medium में होगा, तो अगर हम medium की बात कर रहा है, तो हमें कैसे निकालना है इसको, यह समझ लेते हैं, देखो, अगर हम मालने कि वो पहले air में थे, ठीक है, यह air में है, R distance की दूरी पर यह Q1 है और यह Q2 है तो what is the force in air? तो force in air लग रही होगी K into Q1 into Q2 by K अन्य लिखते हैं यहाँ पर 1 upon 4 pi epsilon 0 R square ठीक है यह air हो गया अब अगर medium में रख रहे हैं हम लोग किस में रख रहे हैं? medium में तो क्या होता है? तो इसकी जगाँ पर K into epsilon 0 आ जाएगा यानि 1 upon 4 pi epsilon 0 into K into Q1 into Q2 by R square साहिए ओके अब क्या लिख सकते हैं? तो FM is equal to 1 upon K into बागी सारा क्या है F in air? हम से क्या कह रहे हैं? हम से कह रहे हैं? 1st और 2nd का ratio बताओ यानि F in air divided by F in medium तो कितना आ जाएगा? इसको नीचे लाएँगे ये तो K is to 1 तो which one is correct? तो this is your right answer ठीक है? बनाओ इसको जल्दी से चलिए देखिए हाँ ये question थोड़ा important है अच्छा question है ये इसको थोड़ा सा समझ के करिएगा ठीक है? ये आईए समझते हैं इसको देखिए क्या किया रहा है? two point charges placed at a certain distance in air captain air ठीक है? air पर रखावा है अगर वही हम किसी उसमें रख दें तो कितना होगा? तो air में अगर हम रख रहे हैं तो air में कितना होगा? one upon four pi epsilon naught q1 into q2 by r अब इसी को मीडियम में लग दें तो कितना लिखेंगे? one upon k into one upon four pi epsilon naught q1 into q2 by r' इसका तो ये पूरा कट जाएगा इससे? कटेगा के नहीं? बिल्कुल ये तो कट जाएगा अब हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए r' तो r' r' square is equal to क्या हो जाएगा? r square by k यानि r' is equal to r by root k तो which one is correct? तो इसमें आपका b is right बनाओ जल्दी से इसको देखें, यहां पर क्या कह रहे? force of reduction between two electric charges plays at the distance d इना medium is f, ठीक है? तो किसी medium में अगर f distance है यानि f इसी कर लोगी कितना है? 1 upon 4 pi epsilon naught into d by, sorry, क्या है? q1 into q2 by d square, अब क्या कह रहे? कह रहे? what distance apart should they are kept in the same medium so that the force become f by 3? तो देखो force कितनी हो जाने है? f by 3, यानि इसका one third कर दें तो 1 by 3 into 1 upon 4 pi epsilon naught into q1 into q2 by d square is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught q1 into q2 by d dash square तो ये से निपड जाएगा, तो क्या आ रहे है? बताओ, तो हमें मिल जाएगा d dash is equal to root 3 of d, क्या मिलेगा बोलो, root 3 of d, तो which one is correct? तो this is your right answer, ठीक है? बनाओ इसको जल्दी से चली question लिखते हैं जब तक बताओ, तो जब तक जाएगाग दो जाएगा है जब तक बताओ, तक बताओ, तक बताओ, तक रचपर से जाएगागा, आएगागा है जाएगा है झाल झाल चलिए, तो करें अब इनको solve, आईए देखिए समझते हैं देखिए, क्या कर रहा है, 3 charges, 4Q, Q, Q, Q and Q, small q are in a straight line in position 0, L by 2, L respectively, देखिए, क्या कह रहा है, यह कह रहा है, कि हमारे पास यहां पर इस तरह से 3 charges है, एक 0 पर है, एक L by 2 पर है, और एक L पर है, यहां पर 4Q है, यहां पर Q है, और यहां पर small q है, क्या कह रहा है, the resultant force on q will be 0 if q is, ओके, अब समझते हैं, देखो, कह रहा है, इस पर क्या होना चाहिए, force, 0 होना चाहिए, तो यह और यह सेम है, तो इस पर क्या करेगा, repel करेगा, इसको इदर धका मारेगा, ओके, यहां इस पर कितना force लग रहा है, इदर की तरफ, हमन अब यह बताओ, तो यह तो इसको धका मारेगा, तो दूर जा रहा है, ओके, यह बात समझ में आ गई, अब दूसरी बात यह है, कि अब इसको रोकना है, तो रोकने के लिए इसे क्या करना पड़ेगा, खीचना पड़ेगा, जब यह खीचेगा इसको, तो इसका मतलब यह opposite sign का हो गया, यानि अगर यह positive है, और इसने क्या बोला है, three charges of straight line, ठीक है, तो इसमें positive ही मानेंगे हम इनको, क्योंकि रेपैल कर रहा है, मानने थे हम लोग positive ही है, और यह तो इसको खीचेगा, कि नहीं opposite nature का होगा, कैसा होगा, opposite nature का होगा, ठीक है, कोई बात नहीं, तो अब इस पर कितनी force लग रही है, तो यह वाली जो force होगी, वो होगी, k into q into q upon l by 2 का whole square, क्योंकि यहां से यहांतिका separation, l by 2 है, बस काहनी खतम करो अब इसको, तो 4 k बड़ा q, छोटा q upon l square is equal to k into 4 small q square upon l square, तो इतनी पट गया, एक q से यह कम हो गया, k से k भी निपट गया, और इस स यह भी निपट गया, तो क्या आ रहा है, तो q is equal to q, तो है option, यह answer भी नहीं होगा, क्यों, क्योंकि opposite बोला है, तो यानि क्या होगा, minus q, तो which one is right, a is the right answer, ठीक है, आया समझ में, चलिए, बनाईए इस पुझल दी से, चलिए, नेक्स सवाल करते हैं, थोड़ा space create कर लेते हैं, देखे, इसको समझते हैं, two point charges plus three coulum, micro coulum and plus eight micro coulum repel each other with a force of 40 newton, ठीक है, देखो, क्या कह रहा है हम से, यह कह रहा है कि हमारे पास दो charges हैं, यह, एक है plus three micro coulum, और एक है plus four micro, plus eight micro coulum, हम, ठीक है, यह, तो यह दूसरे को repel कर रहा है, यह इसको और यह इसको, कितना? 40 newton से, ओके, 40 newton से, अब वो कह रहा है कि अगर हम इसको minus three, minus five micro coulum दे दें, यानि इसको अगर हम minus five micro coulum दे दें, तो बताओ यह कितना हो जाएगा? minus two micro coulum, और इसको भी ऐसा ही कर दे, तो यह कितना हो जाएगा? प्लस three micro coulum, अब क्या होगा? अब होगा यह, कि यह दोनों एक दुसरे को खीचेंगे, ऐसे, तो कह रहा है, अब force कितनी होगी? समझते हैं, देखो, तो हम यह बोलेंगे, पहले यहाँ से हम बात कर लें, तो 40 is equal to क्या है? के इंटू, के इंटू, के इंटू, इतना लिखें? 3 इंटू, 8 इंटू, 10 to the power minus 12 upon r square, तो हम कह सकते हैं, के 40, इंदेखो, 40 इंटू, 10 to the power 12 upon 24 is equal to k by r square, कोई दिखकर, कोई दिखकर नहीं है, अब यहाँ पर थोड़ा सोचते हैं, तो अगर अब हम साइन की बात ना करें, तो force कितना होगा, यहाँ पर यह हमें निकालना है, तो k q by r square तो यह होगा, यह कितना हो जाएगा? 6 into 10 to the power minus 12, यह value कितनी है, तो 40 upon 24 into 10 to the power 12 into 6 into 10 to the power 1, यह से 1 हो गया, यह से 4 हो गया और यह से 10 हो गया, यहनी कितना हो जाएगा? 10, but, but, plus 10 भी दिया होगा है, और minus 10, यह साइन को इसाइन करना है, तो क्या होगा? attraction हो रहा है, तो attraction की वजाए से हमें क्या साइन देना होगा? negative, तो which one is right? this is your right answer, बनाव इसको जल दिसे, दिखे, इसको समझते हैं फोड़ा सा, क्या क्या रहा है? a charge q is placed at the center of the line joining the two equal charges q, the system of the three charges will be in equilibrium if q is equal to, देखो, equilibrium का क्या मत्ता होता है? net force under system must be 0, rotational भी और translational भी, ठीक है? अब देखो, अब इसको समझते हैं, तो हमारे पास क्या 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 रहा है? a charge q is placed at the center of the line joining the two equal charges q and q, तो देखो, अगर ये हमारे पास, ये midpoint है, यहाँ पे हमने q रखा, तो यहाँ पे भी q रख दिया और यहाँ पे भी q रख दिया, आप समझना इसको, तो अगर ये r है मेरे पास, तो ये भी क्या होगा? r, तो तुमसे कह रहा है, क्या कह रहा है? q क्या होगा? तो देखो ये वाला Q ये वाला Q इसको क्या करेगा? इसको धक्का मारेगा? ये और ये वाला Q इसको धक्का मारेगा? इधर की तरफ बिल्कुल सही है तो ये दोनों दो भाग जाएंगे इसका मतलब ये हुआ कि इसको रोकना पड़ेगा इसको रोकने के लिए ये इस पे किधर force लगाएगा? इधर की तरफ और इस पे किधर लगाएगा? इधर की तरफ तबी तो रोत पाएगा इसका मतलब कि अगर ये दोनों force बराबर हो जाए तो net force पे 0 हो गए और ये दोनों भी बराबर हो जाए तो net force इस पे भी 0 हो गई, हो गई के नहीं, तो net force 0 आ रही है, तो वह हम से कह रहा है, दूसरी बात ही, opposite nature का होगा, ये भी बात समझ रहे हैं, चलो, अब apply कर देते हैं, equilibrium पे, तो क्या करेंगा अब हम इसको बता हो जल्दी से, ये तो अब होई जाएगा, k q square upon 4 r square है ना, 2 plus 2, r plus r, is equal to क्या होना चाहिए, k into q into q by r square, तो ये से ने पट गया, एक पावर और ये और ये, तो q is equal to क्या हा रहा है, 4 q, but in opposite sign तो minus देतेंगे, which one is right, तो this is your right answer, बनाओ जल्दी से इसको, चलिए, एक और question करते हैं, इसको देखिए, देखिए, question है हमारे पास, बताईए इसको जल्दी से, How we can solve this, चलो, करें, देखिए, देखिए, इसको, obviously बात है, जो आपका coulum slow होता है, they will be valid for the point charges, लेकिन हमें यहाँ पर क्या लगाना होगा, यहाँ पर क्या है, continuous distribution of charge है, तो वो तो valid होगा नहीं, तो हमें integration का help लेना पड़ेगा, अगर integration का help नहीं ले रहे हो, तो तुम्हें एक तरीखे से और भी हम इसको कर सकते हैं, देखो कैसे, अब यह बताओ, अगर यह चार्ज, देखो यह तो point charge है ही, ध्यान से सुनना, अगर मैं इसको इतना इसकी length छोटी कर दूँ, कि इसका point charge बना कर यहीं बैठा दूँ, तो क्या अंसर आना चाहिए, denominator में मुझे D इसका नसर आना चाहिए, यानि L tending to 0, अगर मेरा L tending to 0 चलने लगेगा, तो यह क्या होगा, यह point में बदलने लगेगा, अगर यह point में बदलेगा, तो मुझे क्या मिल जाएगा, मेरा value मि मिल जाएगा, तो देखो कि इस पर काम कर रहा है, तो क्या करें इसमें, अगर हम इस पर apply करें, तो D, अगर हम इसको L को 0 कर दें, तो यह भी आ जाएगा, ठीक है, और कुछ, और कुछ है, अच्छा, यह minus है यहाँ पर, यह, ठीक है, तो L अगर हमारा 0 हो रहा है, तो यह भ होगा, अब इसमें अगर सोचें, तो यह वाला distance D plus L होगा, तो भी इसली बाते यही answer होना चाहिए, अब इसको verify करें, देखो कैसे, तो आपने इक चीज़ पढ़ी होगी, कि अगर हम यहाँ से एक DQ element काट ले, X distance की दूरी पर, और DX length का, तो how you can write, तो तो तुम लिखोग कि Q by L is equal to DQ by DX, तो अब बताओ DQ क्या लिख देंगे, Q by L DX, लिख देंगे के नहीं, अगर यह लिख दिया हो हमने, तो अब बताओ इसका अगर हमें force निकाला हम क्या लिखेंगे, F integration, क्या लिखेंगे बताओ, K into small Q into DQ upon X square, ठीक है, अब बस लगा दो value जल्दी से, तो KQ into Q by L, 1 upon X square DX, अब बताओ X कहां से लेंगे, तो यह X है न हमारा, तो हमारा यह Q कहां से शुरू हो रहा है, D से, और D से, यानि यहां से, अगर हम यहां से बात करेंगे, तो कहां से कहां तक चलेंगे, यहां से हमने X लिया, यहां से यहां तक D, और फिर यहां से start हो ज Q by L, यहां पर क्या जाएगा, minus 1 upon X square, sorry, यहां पर क्या जाएगा, D, और यहां पर क्या जाएगा, D plus L, तो अगर हम इसको solve करेंगे, तो हमें मिलेगा, KQQ upon, यह आपको मिलेगा, D, और L plus D, तो which one is right answer, यह आपको मिल जाएगा, तो कौन सा answer सही है हमारे पास, C is the right answer, बनाओ जाओ जल्दी से, चलिया, अब आगे बोड़े, अब देखे, इसमें नेक जो चीज़ है, वो हमारे पास, Superposition Principle, क्या है हमारे पास, Superposition Principle, समझते हैं देखिया है इसको, तो वह आप लोग समझते हैं, Superposition Principle, क्या होता है, अगर हम Superposition Principle की बात कर रहे है, किसकी बात कर रहे ह Superposition Principle, अगर Superposition Principle की अगर हम बात करें, तो हम यह कह सकते हैं, कि अगर मुझे इस वाले चार्च पर, बाकी रखे वे चार्च की वज़ा से, फोर्स चाहिए, क्या चाहिए इस पर, फोर्स चाहिए मुझे, यह, इधर लगा रहा हुगा, यह इधर, यह इधर, मानेत यह F1 है यह F2 है, और यह F3 है, तो Superposition क्या कहता है, कि F0, इस पर जो का, उन सब का क्या कर दीजे, Vector Sum, क्या कर दीजे, Vector Sum, तो this is called as a, क्या कहते हैं हम इसको, इसको हम लोग बोलते हैं, Superposition Principle, अब इसको apply कैसे करते हैं, वो समझते हैं, देखे, अगर हम इसका application देखना चाहते हैं, तो अगर मैं आपसे question पूछू, माल लीजे, मैंने आपसे question पूछा, मैंने बोला तुमसे, कि यहाँ पर एक charge है Q, और एक charge यहाँ पर है Q, ठीक, और इन दोनों की बीच में जो distance है, वो है D, ठीक, अब इस पर एक perpendicular bisector है, यहाँ पर कोई, यह, तो मैंने तुमसे पूछा, charge रखा हुआ है मेरे पास Q, अब मैंने तुमसे बोला कि इसकी वज़ा से इस पर और इसकी वज़ा से इस पर net force बताओ, क्या बताओ, net force बताओ, ध्यान से समझना है इसको, ठीक, अगर हमे net force निकालना है, then how we can solve this, तो अगर हमे net force निकालना है, इस पर तो हम क्या बोलेंगे तो हम बोलेंगे कि हमें ये वाला force और ये वाला force यही तो चाहिए है वह हमें इसके उपर, ये इसको ऐसे force लगा रहा है और ये इसको ऐसे force लगा रहा है, तो हमें यहाँ पर इस पर force चाहिए, तो अगर हम इसकी बात कर रहे हैं कि ये वाला force है और ये वाला force है, अब यहाँ पर मैं थीटा बना लेता हूं तो ये भी क्या होगा थीटा ठीक है ये कितना होगा थीटा होगा हमारे पास और ये ऐसा कर लेते हैं ये थीटा हो गया ये क्या होगा 90 माइनस थीटा तो ये भी कितना होगा 90 माइनस थीटा होगा के नहीं अब अगर ये 90 माइनस थीटा है हमारे पास काम करते हैं इसको थीटा ले लेते हैं और ये भी क्या हमारे पास थीटा तो ये यह बताओ, यह magnitude ली तो सब बराबर होंगे, तो इसका इधर, अगर यह F है और यह F है, तो इसका इधर कितना component? इधर की तरफ, कौन सा component जाएगा? तो देखो, यह अगर हम ले रहे हैं, ठीक है? अगर हम यह ले रहे हैं यहाँ पे, तो हमारा इधर क्या जाएगा? F cos theta, is equal to, क्या जाएगा बतो? 2F cos theta, और F हम क्या करेंगे? यहाँ से find out कर लेंगे, अगर यह बास समझ में अब नहीं? बोलो, यह बास समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो यह चीज हम यहाँ से calculate कर सकते हैं, ठीक है? तो यह हमें यहाँ पे आराम से मिल जाएगा, अब यह आएगा कितना? यह देख लेते हैं, तो देखो जारा, तो 2 into F कितना होगा हमारे पास? देखो यह कितना है हमारे पास? D by 2 का whole square plus x square और इसका root, यह R हो गया, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे बताओ? Q, ऐसे लिखेंगे, 2K Q into Q naught upon root of D by 2 का whole square plus x square into cos theta, what is the cos theta, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse, मतलब x upon, क्या लिख सकते हैं बदो? x upon, अच्छे यह इसका square हो जाएगा, यहाँ पे वही आएगा, ठीक है? यहाँ पे क्या आजाएगा? D by 2 का whole square plus x square की power, हाँ, तो हम लिख सकते हैं इसको, 2K into Q into Q naught by, by, क्या आजाएगा बतो? हम यहाँ लिख देंगे, under root या यह लिख देंगे, D by 2 का whole square plus x square की power 3 by 2x, यह हमारे पास मिल जाएगा, ठीक है? बना उसको जल्दी से, जल्दी से लिखो, फिर आगे इसमे नुमेरिकल करना हैं लोग को, Done? चलिए देखिए, तो यह बात समाझ में, इसके एक और चीज़ हम लोग यहाँ देख सकते हैं, देखो, यह वाला जो charge है हमारे पास, यह वाला, वो क्या है? यह total charge है यह यहाँ पर है, और यह इसके यहाँ पर ले लेंगे और इसको calculate करेंगे, अब इसका application बताते हैं कैसे करना है, अच्छा, अगर यह पूछ लेता है, where is the maximum force of this? तो अगर इस पर हमें F maximum पूछ ले, तो तुमको मिलेगा D upon root 2, क्या मिलेगा बताओ, यह यह जितना भी है, उसका क्या कर दीजे, root 2 कर दीजे, ठीक है? चलिए, देखो अब आगे, अगर तुमसे कोई यह बोले, कि हमारे पास यहाँ पर यह एक equilateral triangle है, यह, यह यहाँ पर equilateral triangle है, यह, यहाँ पर Q, यहाँ पर Q और यहाँ पर Q, आप से बोले यह L, यह L, यह L, बोले कि यहाँ पर force बता दो, due to all other charges, due to all other charges, तो अब देखो क्या करना है, superposition लगाना है, तो देखो, हम क्या बोलेंगे, इसकी वज़ा से इस पर किदर force होगा, इधर की तरफ, इसकी वज़ा से, इधर की तरफ, यहाँ पर angle कितना होगा, 6 degree, यह F हो गया, यह F1 माल लो, और यह कितना हो गया, F1 हो गया, अब इसका जो, तो इनका जो resultant होगा, यहीं कहीं तो जा रहा होगा, यह हम चाहिए F net, तो अगर हम F निकालें इस पर, F निकालें, तो कितना आएगा, बताओ, कॉस 60 कितना होता है, हाफ, तो आपको यहाद रखना है, तब दो equal vector, अगर किसी angle पर, 60 degree पर inclined है, तो इसका F net कितना होता है, जाल दी बताओ, रूट 3, F net, रूट 3 is equal into F, तो कितना आ जाएगा, बताओ, तो हम लिकिंगे, रूट 3 into, क्या लिकिंगे, यहाँ पर, कि Q square by L, square, खतम, आगे ही हमारे पास, यह हम vector का इस्तामाल कर रहे है, 120 होगा तो, same आएगा, 120 होगा तो, same आएगा, और 30 होगा तो कितना आएगा, उसको फिर निकाला जाएगा, कितना आ रहा है, ठीक है, तो यह हमें थोड़ा सा memorize कर लेना है, चलिए, अब इसी को, question को ऐसे पूछ ले देखो, अगर तुम से, यह सब बहुत छोटे-छोटे questions होते हैं, अगर तुम से यह पूछ ले, यह, तुम से यह बोले, कि यहाँ भी Q, यहाँ भी Q, अब एक charge हमने इसके centroid पे Q naught यहाँ पे रख दी, अब बताओ इस पे कितना force होगा, all other the forces, तो देख है, तो यहाँ पे हमरे पास एक Q naught है, यहाँ पे Q, यहाँ पे Q, और यहाँ पे Q, सारी distances के हैं बराबर forces भी बराबर लग रही होगी, तो इस पी कितना लग रहा होगा, इधर की तरफ, यह वाला इसको इधर धक्का मारेगा, तो हमने माल लिए चलो यह, इधर की तरफ है, यह इधर धक्का मारेगा, इधर की तरफ, यह इधर धक्का मारेगा, इधर की तरफ, अब सुनो, यह वाला जो एंगिल है, यह वाला, ठीक है, अगर हम यहाँ पे, यह 60 डिग्री होगा, यह बाइसक्टर है, तो यहाँ पे अगर हम ऐसे बना ले, तो यह कितना था, 90, ठीक अब ये बताओ, इसका इधर कितना component, इस वाले का, तो इधर लिखेंगे, F cos 60, इधर कितना, F sin 60, इधर कितना, F sin 60, इधर कितना, F cos 60, ये तो balance हो गए, अब क्या मिलेगा, cos 60 half, cos 60 half, 1 बन गया, तो ये भी balance हो गया, तो इस पे कितना force आ रहा है net, 0, इसका मतलब अगर charges distribution symmetric कैसी हुए जल्दी बोलो, symmetric हुए तो हमें कितना मिलेगा value, 0, कितना मिलेगा बताओ, 0, अब देखो जैसे, ये मैंने दे दिया, अब तुमसे अगर कोई ये पूछ ले, कि जरा इस पे बता दो, जरा तुम, इस पे बता दो, यहाँ पे Q, यहाँ पे Q, यहाँ पे Q, यहाँ पे पूछ लूँ तो, सब पे ऐसे ही निकालेंगे, अब समझ गए बात को के नहीं, ये देखो, ये, Q, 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 और यहाँ पे इसके, यहाँ रख दिया, तो यहाँ पे कितना, तो यहाँ पे भी f net is equal to 0, तो ये तुम्हें थोड़ा सा memorize कर लेना है, चलो, आगे बढ़े ह आईए देखिए, ओके, ये बात समझ में आया, अब देखो, एक question तुमसे पूछेगा, question, तुमसे ये बोलेगा कि मान लीजे, ये हमारे पास एक equilateral triangle है, this is a equilateral triangle, q, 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 ठीक, ये क्या हो गया हमारा, equilateral triangle हो गया, अगर ये equilateral triangle है तुम्हारे पास, तो इसके centroid से, एक perpendicular line, ऐसे बाहरा लिए तो इसको मैं यहाँ बना रहा हूँ, यह, यहाँ पर एक q0 charge रखा हुआ है, x distance पे, और इसकी length L है, इसकी भी L है, और इसकी भी L है, तो आपको बताना है कि इस पे force कितना लग रहा होगा, यह हमें बताना है, how much is the force, how we can calculate this, अब समझना जरा ध्यान से, तो मैं यह कह सकता हूँ, कि अगर यह हमारे पास यह perpendicular हो गया, तो यह perpendicular आ गया, अब यहाँ से, यह perpendicular distance पर है, यह perpendicular, यानि यह R हो गया मेरा, ऐसी इससे होगा, ऐसी इससे होगा, तो मैं यह इसको ऐसे बना सकता हूँ, कैसे, कि यह यहाँ पर मैं पूरा चार्ज का रग दूँ, कितना 3Q, कौन सा, प्रिवियस, जैसे भी हमने पहले किया था, कि अगर हमारे पास यहाँ पे Q, और यहाँ पे Q चार्ज है, और अगर हम X distance दूर आकर, यहाँ पे इसको बात कर रहे हैं, अगर यह D है मान लो, और अगर यह भी D है, तो what is the forces here, तो यहाँ पे हमने force क्या लिखेती ही बताओ, तो यहाँ पे हमने लिखेती ही 2KQ into Q0 by under root of D square, वहाँ पे DY2 लिखा था, into X, लिखा था, तो मैं तो मैं तुम से क्या बोला था, यह और यह total charge ही तो है, कि इन दोनों को यहाँ पे रख दो, 2Q, तो ऐसी तो बन लेते हैं, देखो, K into 3Q upon, कितना, R square plus X square का root, root नहीं, यहाँ पे कितना आएगा, 3 by 2, ठीक है, R square plus X square की power, 3 by 2 into Q0, खत्म, आगे answer, आया समझ में, यह concept आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बनाओ उसको जल्दी से, चलो, एक और सवाल कर लेते हैं, देखो, अगर तुमसे यह कह दिया जाए, क्या कह दिया जाए, तुमसे यह कहा जाए, कि यह हमारे पास एक square है, क्या है बताओ, एक square, Q, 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 और यह आ गया हमारे पास, यहाँ पर, यहाँ से, X distance की दूरी पर एक Q नॉट चार्ड़ है, बताओ कितना होगा, यह A है, यह A है, यह A है, इसको R, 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 होगा के नहीं, पर्पेंडिकुलर भी होगा, तो फिर यही concept लग जाएगा, कितना अंसर आएगा, तो F net is equal to K into 4Q into Q not upon R square plus X square की power 3 by 2 into X पत्म, बना पाओगे के नहीं, done, चलिए, अब देखो, इसमें एक और format देखते हैं, question पे, आईए देखो, देखो, अगर तुमसे एक है दिया जाए, कि मेरे पास यह एक हेक्जागन है, अगर बढ़ हो गया, बना हेक्जागन है, L, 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 यहाँ पे charge रखावा है, Q not, यहाँ पे Q, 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 इस पर net force बताओ, क्या बताओ इस पर net force, निकाल ये कैसे निकालोगे, अब आब बोलें, इसा symmetric तो है नहीं, नहीं है तो बना लो, अगर symmetric नहीं है, क्योंकि हम यह जानते हैं, अगर symmetric हो गया, तो इसमें net force 0 आ जाएगी, यही तो मतलब है, तो नहीं है, तो बना लो, तो बना लेतने साब चलो, तो यहाँ पे हमने क्या करा, plus Q रख दिया, और साथ में minus Q भी रख दिया, हो गया ना, अगर हम इसके बारे में सोचें, तो कहानी खतम, इसकी वज़ा से, इस पे net force कितना हो गया, 0, जैसी इस पे net force इनकी वज़ा से हो, तो यह तो खड़ा रह गया ना, यानि, इसका मतलब यहाँ पे minus Q होगा, और यहाँ पे Q not होगा, और यह कितनी दूर होंगे, L पर होंगे, तो what is the force is there, Q not Q upon L square, this is the F net, खतम, यह आ जाएगा हमारे पास, किधर की तरफ force लग रही हो इसके, इधर की तरफ, अगर आप कह रहे होंगे सर, ऐसे कैसे, तो visualize कर लो, यह बताओ, यह इसको इधर धक्का मारेगा, यह इसको इधर धक्का मारेगा, तो इसको balance करेगा, यह इसको इधर धक्का मारेगा, यह balance करेगा, यह balance करेगा, तो आगया, खतम, सही, चलिए, बनाए इसको जल्दी से, ठीक है अब देखो एक सवाल और करता है तुमसे जैसे मैंने तुमसी ये बोला कि मेरे पास ये दो चार्जज़ है 4Q और एक है मेरे पास 2Q 4Q और 2Q मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि थर्ड अगर ये 12 सेंटिमीटर दूर है कितने हैं बोलो 12 सेंटिमीटर इसको Q ले लेते हैं तो वेर इस थर्ड चार्ज इस प्लेस्ट ठीक है कहां पर थर्ड चार्ज रख दें कि ये आपका एक्वेशन आपका ये चार्ज है वो बैलेंस कंडिशन में आ जाए या उस चार्ज को मैं कहां पर रखूँ कि उस चार्ज के उपर नेट फोड जिरो हो जाए तो देखो अगर मैं उससे हमें ये मतलब नहीं है कि वो पॉस्टिव है ये नेगिटिव है तो ये हमारे पर थर्ड तीन रिज़न है तो ये हमें देखना है तो अगर हम इसकी बात कर रहे है तो अगर मैं यहाँ पर चार्ज रख देता हूँ प्लस क्यों माल लेते हैं Q0 तो ये क्या करेगा रिपेल ये भी क्या करेगा रिपेल तो भाग जाएगा यहाँ पर अगर में इसी को यहां पर होगा है अगर मैं इसी को यहां पर यहां पर रखना पड़ेगा इसके पास रखना पड़ेगा है लिया X, तो यह कितना हो जाएगा, 12-X, अब इसमों कारड़ी को गएरा बनाएंगे यह सब, तो हमें ऐसा कुछ नहीं करना है, तो देखो, from small charge, from small charge, छीक है, small charge से, अगर X आपको निकालना है, तो R upon बड़ा वाला चार्च, कौन सा वाला चार्च बोलो, बड़ा वाला चार् 12 upon, under root कितना है, 4 upon 1, है ना, Q हो गया, plus 1, तो कितना आ गया, 12 by 3, यानि 4 cm, यानि यहां से 3 cm, 4 cm, तो यह हमें थोड़ा सा धियान रखना है, और किसके लिए होगा, like charges, like charges, ठीक है, तो like charges के लिए हमेशा आपको neutral point कहा मिलेगा, in between them, चाहें वो positive हो, चाहें वो negative like charges हो, दूसर charge upon, चोटा, charge plus, root के बाहर 1 होना चाहिए, अगर इसकी हम बात कर रहे हैं, तो याद रखिएगा, वो distance तुमारे small chart से measured हो रहा होगा, ठीक है, अच्छा, अगर यह unlike होए तो, अगर यह unlike होए तो outside चले जाते हैं, कहां चले जाएंगे, outside, ठीक है, तो चलिए इतना ही रोक ले ठीक है, okay, thank you.